hello everyone, अगर आपको या आपके बच्चों को चाउमीन और noodles खाना काफ़ी ज़्यादा पसंद है पर आप इसे खाना अवॉइड करते हैं क्योंकि इसमें मैदा रहता है, ये अनहेल्दी रहता है आपके और आपके बच्चों के लिए, तो मैं आपकी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आज के वीडियो में लेकर आई हूँ। मैं आज आपके साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी noodles chowmein की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे मैंने आटे से बनाया है। आप इसे साल भर स्टोर करके कभी भी यूज़ कर सकते हैं और कभी भी अपने बच्चों को बनाकर दे सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक पैन में एक बोल पानी, 1/4 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून ऑयल डाला है। जब पानी अच्छे से उबलने लगेगा तो गैस को ऑफ करके इसमें उतना ही आटा डालेंगे जितना हमने पानी लिया है। ध्यान रखें आटे और पानी की क्वांटिटी सेम होनी चाहिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये इस तरह से डो के फॉर्म में आ जाएगा तो इसे ढक के 5 मिनट तक रखेंगे। ये देखिए धीरे धीरे ये मिक्स होके डो के फॉर्म में आएगा। मीन्स हमारे आटा और पानी की क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसे 5 मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए और सेट हो जाए। इधर मैंने एक मोल्ड लिया है जिससे हम सेव बनाते हैं। मैंने इसके लिए मीडियम साइज़ की जाली का यूज़ किया है, आप चाहें तो मोटी जाली का भी यूज़ कर सकते हैं। मोल्ड को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। एक स्टीमर प्लेट लेंगे, उसे भी ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। मोल्ड में आटे को इस तरह से लॉक के फॉर्म में बनाकर डालेंगे और इसके इस तरह से noodles बनाते जाएंगे जैसे हम सेव बनाते हैं। ये देखिए इस तरह से राउंड राउंड करके इसमें एक साथ काफ़ी ज़्यादा noodles नहीं बनाने हैं, इसे थोड़ी दूरी दूरी पर बनाना है। आप चाहें तो इसे गोल की जगह लंबे भी बना सकते हैं। इस तरह से चाउमीन बना के इसे थोड़ा थोड़ा अलग करते जाएंगे ताकि एक दूसरे के ऊपर ना रहे। स्टीमर को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था। जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसमें से भाप निकलने लगेगी तो इसमें चाउमीन रख के इसे 5 मिनट तक स्टीम करेंगे। ये देखिए ये कितनी इजीली बाहर आ जा रही है। इसे एक ट्रे में या थाली में डालकर धूप में 2 से 3 दिनों तक सुखा लेंगे। धूप में सुखाने से समय इसे थोड़े थोड़े दिन बाद पलट लेना है ताकि दोनों तरफ से धूप इसमें अच्छे से लगे। ये देखिए 2 से 3 दिन बाद ये बन के बिल्कुल रेडी हो जाए। आप इसे थोड़ा सा बॉईल करके चाउमीन या noodles के जैसे या जैसा चाहे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं।